प्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल माय आइडेया ग्यान गुरू दोस्तों ये वीडियो में मैं पेशल आपके लिए बना हूँ जिन लोगों ने दस्तारिक को जो पेपर दिया था ओर्डिनेंस फेक्ट्री का तो उसका जो बॉयलर अटेंडेंट नाम की जो पोस्त थी ये उसका पेपर है तो दोस्तों ये इस टाइप से पेपर रहता है याने टोटल जो जनरल साइंस और कॉंटिटेट्व अप्टिटूट याने मयात ये टोटल 20 मार के लिए कोश्चन पूचा जाता है और दोस्तों जिन में आइटिया कंप्लीट किया है तो उस पर ये कॉश्चन पूछ जाते है वह टोटल रहीगे 80 मार्क कि तो आपको जो मार्क कवर करना होता है तो 80% मार्क इसमें ही आपको कवर करना होता है तो इस बार का जो paper है वो काफी hard था दोस्तों तो इसके जो level है जो cut up है वो काफी कम आएगा then आप के वो के तो इसके questions हम देख लेथे हैं यह के तोटल सबसे पहले questions से और यह दोस्त, जनरल सइनस और मात के जो questions है वो सब trade के लिए equal से जो जितने semi-scaled के लिए जो questions आए है वो जो 20 mark है वो सभी जो post है semi-scaled में वो सब के 20 mark का जो questions है वो totally same है 20 mark का जितना questions है वो totally same है सब trade के लिए same है बाकि जो 80 mark के जो है तो वो जिन लोगों का different different जो पोस्ट के लिए उन्होंने अटेंड ये किया है अपलाई किया तो उसी ट्रेट पर वह कोश्चन पूछे जाते तो देखते हैं आपका हमारा है कि बॉइलिंग बॉइलर अटेंडेंट पोस्ट के लिए कोश्चन पेपर तो देख लीजिए इसका सबसे पहले जन्रल साइंस दस मार के लिए है कि यह देखिए और इसका दोस्तों मेरा ये चैनल वाच करते रही है मैं आपको इसके सारे एंसर और मैंद के सारे की विट आंसर अपलोड जरूर करूंगा बहुत जल्द करूंगा सिप आप मेरा चैनल देखते रहे है यह हो गए दोस्तों टोटल दस कोश्चन याने जनरल साइंस के जो दस कोश्चन ते हो गए वह तो यह तो हो गए अपने बॉयलर अटेंडेंट के दस कोश्चन जनरल साइंस पर नेक्ष देखते हैं दस कोश्चन म्यात पर देखिए दोस्तों और दोस्तों जब आने वाली जब इसके रिक्रूटमेंट हो गई तो उसके लिए भी यह काफी इंपोर्टस पेपर है कोश्चन पेपर तो वह इसको देखके प्रैक्टिस कर सकते जो आने वाले कोश्चन रिक्रूटमेंट है और्डिनर्स प्रैक्टिक उसके लिए यह तो जल्द मैं आपको इसके आंसर की डाल दूंगा वेबसाइट पर नेक्स देखते हैं जिस ट्रेड में आपने बाइलर अटेंडेट के लिए जिस ट्रेड में आपने अपलाई किया था उसी ट्रेड में ट्रेड के कोश्चन यहां पूछे जाते हैं तो वह क्या है टोटल 80 म मार्की करना है याने यह जो दो उपर के टोपिक वह तो 20 मार्क है वह तो बहुत कम आएंगे ओके तो आप वह पासिंग की किये तो भी चलता लेकिन आपको किस टोपिक पर ज्यादा धान देना है वह आपको बॉयलर अटेंडेंट याने आपको जिस ट्रेड में आपने लाइंगे तो देखते हैं को और दोस्तों इसका जो इस बार का जो पेपर का लेवाले वो काफी हाड था तो यह मैं दस बार इसलिए बोर रहा थो क्योंकि मैंने कोश्चन सारे रीट करके रखे रीट करके देखे तो इस बार में मुझे लगता है कि 100% जो कट आप है जो हम पेपर देखके तो ऐसा नहीं लग रहा क्योंकि काफी टब पेपर उत्रे थे इस बार को नेक्स्ट कोश्चन देखते है कि जिन लोगों ने दोस्तों सेवंटी सेवंटी के पास पास जिनोंने सॉल किया है कोश्चन तो उन लोगों के लिए इस बार हो सकता है क्योंकि काफ भी टब पेपर था ना इसलिए हो गए दोस्तों 41 42 और इसका आंसर की मैं जल्द अपलोड करूंगा अब चाइनल वाच करते रहे और दोस्तों फिर से मैं एक बार एक्सेक्टेट कटाप फिर से डालूँगा जो अब इसे जो दस तारीक को जो एक्साम हो चुकिए उसपर मैं फिर से एक्सेक्टेट कटाप डालूँगा क्योंकि काफी लोगों ने मुझे बोला है कि आप सर और फिर से जो एक्जाम हुई थी दस तारीक को तो उस पर आप एक्सपेक्टेट कट आप डाली है तो मैं फिर से सारा एक्जाम करके फिर से आपको एक नया एक्सपेक्टेट कट आप डालूँगा तो वाच करते रही है चाइनल यह हो गए 47 कोश्चन बॉइलर बॉइलर पोस्ट के लिए है यह सारे कोश्चन 57, 58, 59 तो यह हो गए दोस्तों 80 कोश्चन हो गए देखें नेक्स्ट कोश्चन काफी टब पेपर आया था इस बार काफी लोगों ने सॉल किया है यह पेपर लेकिन कोई आउट अप छुड़ा नहीं पाया है इस बार तो इसका कट अप तो कम जाएगा ही जाएगा इस बार तो जिन लोगों ने 60 के अबाव किया है वो तो सेफ पी रही है आपका इस बार हो सकता है तो यह हो गए दोस्तों सारे हंड्रेट कोश्चन अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा जो मैंने आज बॉइलर अटेंडेंट पर डाला है यह कोश्चन पेपर जो दस तारीकों आर्डिनेंस फैक्टरी में पूचा था अच्छा लगा तो प्लिस मेरे चानल को सब्सक्राइ सब्सक्राइब करें शेर करिए थैंक्यू फ्रेंड्स मिलते एक नहीं वीडियो के साथ